पलामू सांसद बीडी राम ने नौसेना के जवान की निर्मम हत्या मामले की लोकसभा में शून्यकाल के दौरान सीबीआई जांच की मांग की है। आपको बता दें कि पलामू संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत चैनपुर के कोल्हुआ निवासी जवान सूरज दुबे की हत्या मुंबई में कर दी गई थी। नौसेना के जवान सूरज दुबे आईएनएस में सेलर के पद पर थे।
पलामू के पुरबडीहा गांव का सपूत सूरज कुमार दुबे आईएनएस अग्रणी में सेलर के पद पर पदस्थापित था। वह छुट्टी पर घर गया हुआ था और छुट्टी बिताने के बाद ड्यूटी ज्वाइन करने के लिए जा रहा था। तीस एक दो हज़ार इक्कीस को चेन्नई एयरपोर्ट से उसको तीन अपहरणकर्ताओं ने अपहरण कर लिया। तीन दिन तक चेन्नई में वो उसको बंधक बना करके रखे रखे। उसके बाद वहां से 1500 किलोमीटर दूर पालघर मुंबई में ले जा करके जला करके मरे हुए स्थिति में पालघर के जंगल में छोड़ दिया गया। अब प्रश्न ये उठता है कि इतनी दूर उसको ले जा करके मर्डर करने की क्या आवश्यकता थी और क्यों उसका मर्डर किया गया? जी कि इस कांड का अनुसंधान सीबीआई से कराने की कृपा की जाए, इस प्रकार का आदेश देने की कृपा की जाए। मेरा आदरणीय गृहमंत्री जी से अनुरोध है कि जो भी प्रक्रियाएं हैं उसको पूरी करके इस कांड का अनुसंधान सीबीआई से कराएं।